हिंदी साहित्य में भारतीय काव्य शास्त्र के अंतर्गत रीति सिद्धांत या रीति संप्रदाय का संपूर्ण अर्थ, सिद्धांत और विश्लेषण के आधार पर रीति सिद्धांत के तीनों प्रकार वैदर्भी रीति, गौड़ी रीति, पांचाली रीति का उदाहरणों के साथ संपूर्ण अध्ययन। तो वीडियो को पूरा देखें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे यूट्यूब चैनल Hindi Academy को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। रीति, रीति का अर्थ क्या होता है? रीति शब्द का व्युत्परक अर्थ है मार्ग, यानी रीति को मार्ग भी कहते हैं। हिंदी शब्दकोश में रीति के अनेक पर्यायवाची शब्द हैं, जैसे कि शैली, पंथ, विधि, प्रणाली, पद्धति आदि नामों से भी रीति को जाना जाता है। साहित्य में रीति शब्द का अभिप्राय कवि या लेखक की विशिष्ट शैली से लिया जाता है, यानी साहित्य रचना, काव्य रचना जो कवि या लेखक अपनी विशिष्ट शैली में करता है उसे रीति नाम दिया गया है। यहाँ पर साहित्य के अंतर्गत कवि या लेखक के द्वारा जो रचना की जाती है उनकी जो विशिष्ट शैली है उसे ही रीति नाम दिया गया है। संस्कृत काव्य शास्त्र में काव्य की आत्मा पर विचार करते समय रीति संप्रदाय का प्रवर्तन आचार्य वामन ने किया था। यानी दोस्तों, जब पूछा जाए कि रीति संप्रदाय का प्रवर्तन किसने किया तो आचार्य वामन आपका जवाब होना चाहिए, क्योंकि संस्कृत काव्य शास्त्र में सर्वप्रथम आचार्य वामन ने ही रीति संप्रदाय का प्रवर्तन किया था। आचार्य वामन ने रीति की परिभाषा निम्न दी है। उनका मानना था विशिष्ट पद रचना रीति है, यानी विशेष प्रकार की पद रचना को रीति कहते हैं। ये आचार्य वामन के द्वारा रीति शब्द की जो परिभाषा दी गई थी वो थी विशिष्ट पद रचना रीति है, यानी विशेष प्रकार की पद रचना को रीति कहते हैं। अब विशेष प्रकार की पद रचना का उन्होंने अर्थ स्पष्ट करते हुए आगे कहा है कि विशिष्ट का अर्थ क्या होता है? विशेषो गुणात्मा, यानी विशिष्ट का आशय है गुणों से युक्त होना। जो गुणों से युक्त होगा आचार्य वामन ने उसे विशिष्ट का नाम दिया था। अब गुण क्या होते हैं? गुण की परिभाषा देते हुए आचार्य वामन ने आगे कहा है कि गुण शब्द और अर्थ के शोभाकारक धर्म है, यानी जो शब्द है और जो शब्द का अर्थ निकलता है उसके शोभाकारक धर्म गुणों को आचार्य वामन ने माना था। यानी गुण ही वो चीज है जो शब्द या अर्थ का शोभा बढ़ाते हैं, यानी उसकी शोभा बढ़ाने वाले धर्म होते हैं। रीति संप्रदाय को गुण संप्रदाय भी कहा जाता है, क्योंकि गुणों के ऊपर ही शब्द और शब्द का अर्थ निर्भर करता है, इसीलिए रीति संप्रदाय को गुण संप्रदाय के नाम से भी जाना जाता है। आचार्य वामन ने गुणों को दो भागों में बांटा था, पहला शब्द गुण और दूसरा अर्थ गुण। शब्द गुण इनकी संख्या आचार्य वामन ने दस बतलाई है। इसी प्रकार से अर्थ गुणों की संख्या भी आचार्य वामन ने दस बताई है। अर्थ गुणों को शब्द गुणों से श्रेष्ठ माना गया है, क्योंकि अर्थ का प्रभाव व्यक्ति विशेष के ऊपर अधिक पड़ता है। इनके अंतर्गत रस, अलंकार आदि सभी काव्य तत्व समाविष्ट हो जाते हैं। किसके अंतर्गत? अर्थ गुणों के अंतर्गत रस और अलंकार जैसे सभी काव्य गुण हैं वो सब इसके अंतर्गत समाहित माने जाते हैं। आचार्य वामन ने जिन दो प्रकार के गुणों को बतलाया था, शब्द गुण और अर्थ गुण, शब्द गुणों का क्षेत्र केवल वर्ण योजना तक सीमित है। शब्द जो वर्णों से मिलकर बनते, यानी वर्ण योजना तक ही शब्द गुणों का क्षेत्र सीमित माना गया है, जबकि अर्थ गुण का मूला आधार अर्थ सौंदर्य है, यानी अर्थ जो शब्द का निकलता है वो विशेष प्रकार से सुनने वाले या पढ़ने वाले को अपनी ओर आकर्षित करता है। अर्थ सौंदर्य के अंतर्गत रस, अलंकार, ध्वनि आदि अनेक काव्य तत्वों का समावेश हो जाता है। अर्थ से ही हम उस काव्य के अलंकार के द्वारा उसकी शोभा को जान पाते, रस के द्वारा हमारे चित्त पर प्रभाव पड़ता है। इसी प्रकार से गुणों में भी जो आचार्य वामन है उन्होंने तीन प्रधान गुण माने हैं। पहला ओज गुण, दूसरा प्रसाद गुण और तीसरा माधुर्य गुण। आचार्य वामन ने इन तीन गुणों को प्रधान गुण माना है। आचार्य वामन के अलावा जो अन्य आचार्य हुए हैं उन्होंने भी रीति संप्रदाय या रीति सिद्धांत के बारे में बतलाया है। तो अन्य आचार्यों में आचार्य कुंतक, जिन्होंने रीति के लिए मार्ग शब्द का प्रयोग किया है, यानी उन्होंने रीति को मार्ग कह करके संबोधित किया था। आचार्य कुंतक के अनुसार रीति के तीन भेद माने गए हैं, जिसमें पहला सुकुमार मार्ग, दूसरा विचित्र मार्ग और तीसरा मध्य मार्ग। आचार्य कुंतक के अनुसार ये तीनों रीति के भेद हैं। आचार्य कुंतक ने रीति विवेचन में कवि स्वभाव को प्रधानता दी है, यानी आचार्य कुंतक का मानना है कि जो कवि का स्वभाव होता है उसी के आधार पर वो काव्य रचना करता है, वही उसकी शैली या मार्ग कहलाता है। कुंतक के अनुसार सुकुमार मार्ग में भाव एवं रस का नैसर्गिक संबंध बना रहता है। कहने का मतलब इसमें भाव पक्ष को अधिक महत्व दिया गया है, जबकि दूसरा विचित्र मार्ग है उसमें भाव पक्ष की अपेक्षा कला पक्ष की अधिक महत्ता होती है, यानी विचित्र मार्ग के अंतर्गत कला पक्ष को अधिक महत्व दिया गया है। इसी प्रकार से अन्य आचार्यों में आचार्य मम्मट हुए हैं, जिन्होंने रीति को वृत्ति कहा है, यानी वृत्ति कह करके रीति को संबोधित किया है। आचार्य मम्मट ने भी रीति के तीन प्रकार माने हैं, यानी रीति को तीन भागों में विभाजित किया है। रीति के तीन भेद बताए हैं, पहला उपनागरिका वृत्ति, दूसरा परुषा वृत्ति और तीसरी कोमला वृत्ति। ये तीनों आचार्य मम्मट के अनुसार रीति के भेद हैं। अग्नि पुराणकार ने चार प्रकार की रीतियां मानी है। पहली वैदर्भी, दूसरी गौड़ी, तीसरी पांचाली और चौथी लाटी। इन्होंने काव्य में गुणों को अलंकारों से अधिक महत्व दिया है, यानी अलंकारों से अधिक महत्वपूर्ण काव्य के अंतर्गत गुण होते हैं और गुणों से ही व्यक्ति विशेष के ऊपर प्रभाव पड़ता है, काव्य में शोभा उत्पन्न होती है, ऐसा अग्नि पुराणकार का मानना था। आनंद वर्धन ने रीति को संघटना नाम दिया है। संघटना का अर्थ होता है सम्यक घटना, यानी समय समय पर कवि या लेखक के द्वारा अपनी विशिष्ट प्रकार की शैली में काव्य रचना करना, यानी सम्यक घटना, इसे उन्होंने रीति के स्थान पर प्रयुक्त किया है। आनंदवर्धन संघटना को संपूर्ण सौंदर्य का साधन मानते हैं। इसी प्रकार से जो राजशेखर हुए हैं, उन्होंने वचन विन्यास के क्रम को रीति कहा है। वचन विन्यास के क्रम को रीति कह करके संबोधित किया है। यहाँ पर वचन शब्द का अर्थ होता है शब्द या पद, और विन्यास का अर्थ होता है विन्यास क्रम का आशय रचना से लिया गया है, यानी शब्द रचना पद रचना को उन्होंने रीति या वचन विन्यास के क्रम कह करके संबोधित किया था। इसी प्रकार से आचार्य दंडी हुए हैं। आचार्य दंडी ने गुणों को ही रीति का आधारभूत तत्व स्वीकार किया है, यानी आचार्य दंडी का मानना है कि जो गुण है वही रीति के आधारभूत तत्व है, यानी रीति संप्रदाय गुणों के ऊपर ही आधारित है, गुणों के ऊपर ही टिका हुआ है। आचार्य दंडी ने गुणों की संख्या यानी काव्य गुणों की संख्या दस बतलाई है। पहला श्लेष गुण, दूसरा प्रसाद गुण, तीसरा समता गुण, चौथा माधुर्य गुण, पांचवा सुकुमारता गुण, छठा अर्थ व्यक्ति गुण, सातवां उदारता गुण, आठवां ओज गुण, नौवां कांति गुण और दसवां समाधि गुण। ये दस प्रकार आचार्य दंडी के अनुसार काव्य गुणों के बतलाए गए हैं। आचार्य वामन ने रीति के तीन भेद बतलाए हैं और ये तीन भेद, पहला वैदर्भी रीति, दूसरा गौड़ी रीति, तीसरा पांचाली रीति। जब भारतीय काव्य संत काव्य शास्त्र के अंतर्गत हम रीति संप्रदाय या रीति सिद्धांत का अध्ययन करते हैं तो रीति के इन्हीं तीन भेद वैदर्भी रीति, गौड़ी रीति और पांचाली रीति का ही अध्ययन किया जाता है, क्योंकि हमने प्रारंभ में बतलाया था कि वामन ने ही रीति संप्रदाय का प्रवर्तन किया था।
तो रीति संप्रदाय को वामन के नाम से जाना जाता है और ये तीनों ही रीति के प्रकार है। वामन के अनुसार वैदर्भी रीति में सभी गुण विद्यमान होते हैं, यानी वैदर्भी रीति जो है वो सर्वश्रेष्ठ रीति मानी गई है, जबकि गौड़ी रीति में ओज और कांति नामक गुणों का समावेश होता है। गौड़ी रीति के अंतर्गत ओज और कांति गुणों को विशेष माना गया है। वैदर्भी रीति में सभी गुण अपना महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं, यानी सभी गुण विद्वान होते हैं। पांचाली रीति में माधुर्य और सुकुमार्य गुणों का समावेश होता है, यानी पांचाली रीति के अंतर्गत हम माधुर्य और सुकुमार्य गुणों को देखते हैं। आचार्य वामन ने रीति के तीन भेद तीन प्रकार बतलाए हैं, वैदर्भी रीति, गौड़ी रीति, पांचाली रीति। इनका हम बारी बारी से अध्ययन करेंगे। वैदर्भी रीति, वैदर्भी रीति का मूल आधार माधुर्य गुण को माना गया है, यानी आचार्य वामन ने जो दस शब्द गुण और दस अर्थ गुण बतलाए थे, उसमें भी उन्होंने तीन प्रमुख गुण, माधुर्य गुण, ओज गुण और प्रसाद गुण को माना था। तो इसमें वैदर्भी रीति जो है इसका मूल आधार जो है वो माधुर्य गुण ही होता है, यानी मुख्य रूप से वैदर्भी रीति में माधुर्य गुण विद्यमान रहता है। वैदर्भी रीति में सुकुमार वर्ण योजना रहती है। कहने का तात्पर्य वैदर्भी रीति में कोमल सुकुमार वर्णों का उपयोग किया जाता है। वैदर्भी रीति में ट ठ ड ढ जैसे कठोर वर्णों का उपयोग नहीं किया जाता है। वैदर्भी रीति श्रृंगार और करुण जैसे कोमल रसों के लिए उपयुक्त मानी गई है, यानी वैदर्भी रीति का उपयोग श्रृंगार और करुण जैसे कोमल रसों में श्रेष्ठ रूप से माना गया है। वैदर्भी रीति में समास योजना नहीं रहती, यानी समासों का उपयोग नहीं किया जाता। शब्द योजना समास रहित रहती है। समास युक्त शब्दों का उपयोग वैदर्भी रीति के अंतर्गत नहीं किया जाता। वैदर्भी रीति का यह उदाहरण देखने पर आपको पूर्णतया स्पष्ट हो जाएगा। उदाहरण, मधुशाला वह नहीं जहां पर मदिरा बेची जाती है, भेंट जहां मस्ती की मिलती मेरी तो वह मधुशाला है। इस उदाहरण में आपको कोमल और मधुर वर्णों का उपयोग दिखाई देगा, यानी इस पूरे उदाहरण में आपको कहीं पर भी ट ठ ड ढ जैसे कठोर वर्ण नजर नहीं आएंगे। कोमल और मधुर वर्णों का उपयोग किया गया है। समासों का अभाव है, यानी समास युक्त पदावली समासिक पदों का उपयोग नहीं किया गया है। पदावली बिल्कुल ललित है, मधुर है, श्रुति मधुर होने के कारण यहाँ पर वैदर्भी रीति है। एक अन्य उदाहरण और देखने पर आपको पूर्णतया वैदर्भी रीति स्पष्ट हो जाएगी। कंकन किंकिनी नुपुर धुनी सुनी, कहत लखन सन राम हृदय गुनी। यानी इसमें भी कोमल और मधुर वर्णों का उपयोग किया गया है। समास युक्त पदावली आपको इस उदाहरण में देखने को नहीं मिलेगी, इसलिए यहाँ पर वैदर्भी रीति है। रीति का दूसरा प्रकार यानी गौड़ी रीति। गौड़ी रीति का संबंध ओज और कांति गुणों से माना गया है, यानी गौड़ी रीति का मुख्य आधार ओज और कांति गुण को माना गया है। गौड़ी रीति में माधुर्य गुण का उपयोग नहीं होता, माधुर्य गुण का अभाव होता है, क्योंकि अगर माधुर्य गुण होगा तो वो वैदर्भी रीति का उदाहरण होगा। गौड़ी रीति में कठोर वर्णों की योजना पाई जाती है, ट ठ ड ड ह या संयुक्त अक्षर जैसे आधा अक्षर और उसके बाद पूर्ण संयुक्त अक्षर का उपयोग गौड़ी रीति के अंतर्गत किया जाता है। यह रीति रौद्र और भयानक जैसे रसों को व्यक्त करने के लिए उत्तम श्रेष्ठ मानी गई है, यानी रौद्र और भयानक जैसे विकराल रसों को व्यक्त करने के लिए गौड़ी रीति को श्रेष्ठ माना गया है, उत्तम माना गया है और उपयोगी माना गया है। गौड़ी रीति में सामासिक पदों का उपयोग किया जाता है, सामासिक शब्दावली का उपयोग किया जाता है, यानी समास युक्त शब्दावली आपको गौड़ी रीति के अंतर्गत देखने को मिलेगी। उदाहरण से स्पष्ट हो जाएगा। अच्छई निरच्छ रच्चई उजरो इमी, तो से तिच्छ तुच्छन को कछवे न नत हो, जारी डारो लड़कही उजारी डारो उपवन, फारी डारो रावण को तो मैं हनुमंत हो। इस उदाहरण में आपको संयुक्त अक्षरों का प्रचुर उपयोग दिखाई देगा। अच्छई निरचई रचई ऐसे संयुक्त अक्षरों का प्रचुर मात्रा में उदाहरण हुआ, उपयोग हुआ है। ये गौड़ी रीति के अंतर्गत ही होता है और इसमें गुणों की अभिव्यक्ति हो रही है। वर्ण और कर्ण कटु तथा महाप्राण वर्ण जैसे कि ट ठ ड अण ह आदि का उपयोग हुआ है। ये कठोर और कानों को चुभने वाले यानी कर्ण कटु वचन माने जाते हैं। इनका गौड़ी रीति में ही उपयोग होता है। कठोर वर्ण गौड़ी रीति में ही आपको देखने को मिलते हैं। गौड़ी रीति का एक अन्य उदाहरण और देखिए। राक्षस विरुद्ध प्रत्युह क्रुद्ध कपि विषम हूँ विचुरित वही राजीव नयन हत लक्ष्यवाण। यानी यहाँ पर भी संयुक्त अक्षरों का उपयोग हुआ है। कठोर वर्ण जैसे कि ट ठ ड ड ह आदि कठोर वर्णों का उपयोग हुआ है और रौद्र और भयानक रसों की अभिव्यक्ति हो रही है, इसलिए यहाँ गौड़ी रीति होगी।
इसके बाद पांचाली रीति। पांचाली रीति के अंतर्गत माधुर्य और सौकुमार्य गुणों का उपयोग होता है, यानी जहां पर माधुर्य और सौकुमार गुण होते हैं वहां पांचाली रीति विद्यमान होती है। यह मध्यम स्तर की रीति मानी गई है, यानी गौड़ी और जो वैदर्भी रीति है उसके बीच की रीति पांचाली रीति को माना गया है। इसमें छोटे समास वाली भाषा का उपयोग किया जाता है, छोटे छोटे समासों वाली भाषा, यानी ये माधुर्य है लेकिन इसमें समास भी युक्त है। वैदर्भी में समास नहीं थे और जो गौड़ी रीति थी उसमें समास था लेकिन माधुर्य गुण नहीं थे। ये दोनों के बीच की रीति मानी जाती है। उदाहरण देखिए, स्पष्ट हो जाएगा। मधुरा का मुस्काती थी पहले जब देखा तुमको, परिचित से जाने कब के तुम लगे उसी क्षण हमको। यानी इस उदाहरण में आपको प्रसाद गुण की अधिकता दिखाई देगी, समास का अभाव है, शब्दावली कोमल है, अतः पांचाली रीति है, यानी कोमल शब्दों का उपयोग किया गया है। वर्ण योजना मधुर है, कोमल शब्दावली है, कठोर वर्णों का उपयोग नहीं हुआ है। यहाँ पर पांचाली रीति का एक अन्य उदाहरण और देखिए। विजन वन वल्लरी पर सोती थी सुहाग भरी स्नेह स्वप्न मग्न, अमल कोमल तरुणी जूही की कली। यहाँ पर भी कोमल वर्णों का उपयोग हुआ है, माधुर्य गुण है, इसलिए यहाँ पर पांचाली रीति होगी। रीति संप्रदाय के बारे में ऐसा माना जाता है कि वामन के बाद रीति संप्रदाय नाम मात्र का रह गया, क्योंकि रीति संप्रदाय में शरीर को महत्व देकर आत्मा को महत्व न देने वाला जो रीति संप्रदाय था उसका ह्रास यानी उसका धीरे धीरे समाप्ति की ओर वामन के उपरांत चला गया, क्योंकि इसकी कमजोरी यही थी कि इसने शरीर को महत्व दिया, आत्मा को बिल्कुल महत्व नहीं दिया। इसी कमजोरी के कारण जो रीति संप्रदाय था उसका धीरे धीरे ह्रास होता चला गया। शब्दगत और अर्थगत गुणों की चर्चा करके वामन ने रीति संप्रदाय को महत्वपूर्ण बनाने में अपना विशेष योगदान दिया है। यानी रीति संप्रदाय के प्रवर्तन में आचार्य वामन का विशेष स्थान है और इन्होंने ही शब्द गुणों की और अर्थ गुणों की सबसे पहले विस्तार से चर्चा की और इन्होंने ही रीति संप्रदाय को महत्वपूर्ण बनाने में अपना विशेष योगदान दिया। यानी रीति संप्रदाय को आचार्य वामन के नाम से ही जाना जाता है। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल Hindi Academy को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए दोस्तों, ताकि हम आपके लिए यूं ही अच्छी अच्छी वीडियो लेकर आते रहें। बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।